वाड़ी के एक गोडाउन में लाखों रुपए के तांबा चोर को वाड़ी पुलिस ने धर दबोचा। प्राप्त जानकारी के अनुसार नागलवाड़ी स्थित गोडाउन से ऑक्सीजन के उपकरण की तीन लाख पचानवे हजार चोरी का मामला गोडाउन मालक पालकर सोसाइटी वानाडोंगरी निवासी बबन शंकरराव उमालिक ने तेईस सितंबर को हुआ था। जिसकी शिकायत वाड़ी थाने में 25 सितंबर 2021 को दर्ज की। चोरी के मामले को गंभीरता से लेकर वाड़ी डीबी के पीएसआई साजिद अहमद सुनील मस्की ने जांच शुरू की। इंदिरा नगर झुग्गी नागलवाड़ी निवासी आरोपी सुनील सुंदर दुनोगो के साथ एक विधि संघर्ष बालक को गिरफ्तार किया गया। शिकायतकर्ता के अनुसार गोडाउन में काम करने वाली एक महिला गोडाउन को बंद कर घर चली गई। जब दूसरे दिन सुबह गोडाउन में आई तो उसे अंदर सामान अस्त व्यस्त पड़ा दिखाई दिया। उसने तुरंत मालिक को सूचित किया कि गोडाउन में ऑक्सीजन के तांबे की रॉड अस्त व्यस्त पड़े हैं। मालिक गोडाउन में आए तो चोरी होने की बात सामने आई। तुरंत वाड़ी पुलिस को सूचना दी गई। पुलिस ने जांच की, जिसमें करीब तीन लाख पचानवे हजार रुपए का तांबे का ऑक्सीजन उपकरण की चोरी होने का खुलासा हुआ। गुप्त सूचना पर पुलिस ने आरोपी सुंदर व उसके नाबालिग साथी को गिरफ्तार किया। दोनों को पूछने पर खुद चोरी करने की कबूली दी। उनके पास से करीब दो लाख चौसठ हजार तीन सौ बावन रुपए का माल जब्त किया गया। इस कार्रवाई को डीबी के सुनील मस्के, प्रदीप ढोके, प्रमोद, हेमराज, सतीश, ईश्वर ने कार्रवाई को अंजाम दिया। पीआई ललिता तोड़ासे के मार्गदर्शन में आगे की कार्रवाई DB incharge PSI Sajid Ahmed कर रहे हैं। BCN news के लिए वाड़ी से सौरभ पाटिल की रिपोर्ट।